हेलो फ्रेंड्स किरंदा निटर पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए लाई हूं बहुत ही सुन्दर डिजाइन इस डिजाइन को आप कार्डिगन जैकेट टॉप कैप और भी बहुत सारे प्रजेक्ट्स पे इस्तमाल कर सकते हैं यह बहुत ही सुन्दर बन के आता है देखिए दिखने में जितना सुन्दर है यह बुन्ने में उतना ही इजी है ऐसे टफ लग रहा है बट यह बहुत ही इजी डिजाइन है छे सलाईयों का डिजाइन है तीन तो इसमें सिंपल ही है और तीन में यह डिजाइन आता है यह इसके लिए लिए है मैंने 30 फंदे मैं जो इसमें डिजाइन डालने वाले हूँ वो even number पे चलता है आप even number के कोई भी फंदे इसमें cast on कर सकते हैं even number यनिके 2 के साथ divide होने वाला कोई भी number और friends ये जो stitches हैं ये designer stitches हैं इनका वीडियो मेरे चैनल पे है आप वहाँ जाके इसको द बॉर्डर दिया है इसमें ये मैंने सीधी सीधी डाली हैं छेस लाइए अपने डिजाइन को base देने के लिए ये मैंने इसमें बॉर्डर दिया है तो चलिए friends ये इसकी right side है start करते हैं design right side row 1 सारी की सारी सीधी भुनके complete करेंगे इसको पूरा आप जो जितने फंदे हैं सीधे बुन लीजिए देखे friends row number 1 जो है वो सीधी बुनके हमने complete कर लिए right side की अब आतने हैं इसकी wrong side में wrong side row 2 इसको आप सारा का सारा उल्टा बुनके complete करेंगे देखे ये पूरी row आप ultimate उनके complete कर लिजिए मैं भी कर लेती हूँ फिर मैं दिखाती हूँ आपको right side में हम row number 3 इसको भी आप सीधा बुनके complete करेंगे देखे पूरी की पूरी row ऐसे सीधी बुनके complete कर लिजिए ये छे सलाइयों का design है total इसमें तीन सलाइया ऐसी आएंगी एक सीधी एक उल्टी एक सीधी और फिर बाद में तीन सलाइयों में design आएगा तो ये मैं कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ wrong side में हम row number 4 इसको ध्यान से देखिए अब आप पहला फंदा आप सीधा बुन लीजिए या stitch जैसे भी करना हूँ आपको कर लीजिए ये stitch है इसका अब आगे देखिए one और two दो फंदे छोड़के यहां से डालेंगे बीच में से और ये फंदा निकाल के लाएंगे देखिए ऐसे इसको हम lose रखेंगे फंदे को पकड़के रखेंगे फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे पीछे को बुनते हुए देखिए ऐसे यह दिखिए ऐसे आएगा यह lose रहना चाहिए फंदा अब बस आपको यही रिपीट करते जाना है फ्रेंड्स देखिए one और ये two दो फंदों के आगे से आप बीच में से यह दिखिए यहां से यहां इसकी सिलाई डालेंगे और यहां से फंदा निकाल के लाएंगे यह देखिए ऐसे इसको lose रखेंगे और यह दो फंदे जो हैं इनको दो का एक करेंगे देखिए ऐसे यह जो फंदे आप निकाल के ला रहे हैं इनको आप lose रखेंगे तब ही यह दिजाइन अच्छा आएगा यह दिखिए फिर से वैसे करेंगे दो फंदे के आगे से बीच से यह दिखिए जहां से नीडर डालेंगे और और ऐसे फंदा निकाल के लाएंगे इसको थोड़ा सा पकड़के रखिएगा आप फिर 2 फंदों का एक कीजिये पिछे को गुंते हुए इसको थोड़ा सा खेंच लेंगे तो यह धीला हो जाएगा अपने आप फिर से ऐसे ही फिर दो का एक करेंगे पीछे को बुनते हुए देखे ऐसे और इनको लूज रखेंगे ये देखे फ्रेंड्स ये लूज आ रहे हैं फंदे फिर वैसे ही करेंगे फिर दो का एक करेंगे पीछे को बुनते हुए इनके आप टेंशन ना ले जैसे आप इनको खिंचोंगे ये दोनों लूज हो जाएंगे अपने आप लास्ट फंदा बुनने के बाद ये दिखिए जैसे हम ये निकाल के लाए जब बुनते वक्त आपका अगर फंदा छूट भी जाता है तो कोई बात नहीं ये वाला तो यहां से आप पिछे को जब बुनोंगे तो जब आप ये फंदा निकाल के लाओगे तो ये देखिए अपने आप ये अराम से लूज हो जाएंगे अब देखिए फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बता दिया है दो दो फंदों का ये आपको ऐसे ही करते जाना है एक बार और बता देती हूँ ये देखिए बीच में से फंदा निकाल के लाएंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे हम पिछे को बुनते हुए ये पूरी जो है ये ऐसे ही कंप्लीट कर लीजिए बस यही ध्यान रखे इनको आप लूज कर लीजिए तो ये मैं कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ देखे फ्रेंड्स इस रो की लास्ट में हम ये मैंने सारा कर लिया दो दो का जैसे करना था अब एक यहां पर फंदा ब लेगा ये दिखे एक फंदा आप एस टिच जैसे मर्जी कर लीजिए सीधा बुन लीजिए फिर आपको फिर से वैसे करते जाने ये दिखे दो फंदे हैं ये यहां से लेंगे ऐसे और दो का एक कर देंगे पिछे को बुनते हुए बुनने का तरीका सेम रहेगा ये दिखे यहां से बुनेंगे लूज रखेंगे दो का एक कर देंगे पिछे को बुनते हुए मोटी वूल पे फ्रेंट से डिजाइन ओवर भी सुन्दर बन के आएगा ये दिखिए वैसा ही तरीका है जैसे हमने रोंग साइड में बुना है दो के बीच में से निकार लाएंगे और दो का एक कर देंगे इधर से आपका एजीली हो जाएगा क्योंकि ये आपके फंदे पहले से ही दिख रहे हैं ये दिखिए ये इसके शेद जो है ये पहले से ही दिख रहे हैं तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आएगी ये दिखिए और ये दो फंदे हैं इनका पिछे को बुनते हुए दो का एक कर दीजिए पूरी रो आपको ऐसे ही बनाने है यह दिखिए ऐसे पर रखेंगे आप लूज फ्रेंड्स तब भी यह इस डिजाइन की लुक बन के आएगी दिखिए आप देख रहे हैंगे यह दिखने लग गया काफी दिखिए यहां से निकाल के लाएंगे और दो का एक कर देंगे जब आप दो का एक करेंगे तो आपके फंदे अपने आप यह लूज हो जाएंगे जैसे आप थोड़ा सा खेंचेंगे तो लूज हो जाएंगे दिखिए और दो का एक करेंगे पिछे को बुनते हुए यह बूनेंगे दो का एक करेंगे पिछे को बूनते हुए तो हो सकते कि आपका यह मिलगी टाइंट हो जाए यह दिक्किया जब आप बून लोगे तो थोड़ा से इसको ऐसे करोगे तो यह अपने ही लूज हो जाएगा यह दिखिए बट आप देख लिजे कि यह दो फंदे हैं एक फंदा नहीं है दो का एक करना यह पीछे को बुनते हुए यह दिखिए दो का एक पीछे को बुनते हुए देखिए ऐसे सेम ही रो है लास्ट में बस रहा है हमारा और यह एस्टिच है इसको कैसे भी आप बुनके कम्प्लीट कर सकते हैं इसी के साथ फ्रेंड्स यह रो हमारी कम्प्लीट होती है रो नमबर सिक्स में हम रोंग साइड में इसको भी आप ध्यान से देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि तीन सलाईयों में डिजाइन बनेगा यह देखिए यह एस्टिच है इसको कैसे भी बुनिया यह बुन लिया अब यह जो दो दो फंदे हैं हमारे पास इसमें से आप एक सीधा बुनोंगे और धागा आप यहीं पीछे ही रहने दोगे और एक आप ऐसे पर्ल वाइस लिप करोगे देखिए आज़े एक आप सीधा बुनोंगे धागा पीछे रहने देंगे परलवाइस लिप कर लेंगे यह दो फंदों में से हैं देखे, दो-दो हैं हमारे पास दो-दो के यह पेर है यह देखे, इन में से पहला फंदा जो है वो आप सीधा बुन लिजिए और नेक्स्ट आप उतार लेजिए, धागा पीछे रहने दीजिए सीधा, स्लेप सीधा, स्लेप सीधा, स्लेप सीधा, स्लेप सीधा बंदा बुनेंगे, स्लेप करेंगे सीधा फंदा, स्लेप, सीधा, स्लेप, सीधा फंदा बुनेंगे, स्लेप करेंगे, सीधा बुनेंगे, स्लेप करेंगे, सीधा, परल वाइस स्लेप करना आपको, ऐसे नहीं करना है, इसको ऐसे करिएगा, सीधा फंदा बुनेंगे स्लेप करेंगे और लास्ट का फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे ये देखे देखे फ्रेंड्स डिजाइन बनके आगया बहुत सुन्दर सिर्फ छे स्लैयों को डिजाइन है ये तीन इसमें सीधी उल्टी सीधी आएगी और तीन उपर वाली स्लैयों में ये डिजाइन आएगा बहुत सुन्दर बनके और फ्रेंड्स ये बहुत ही एजी है इसको आप आराम से डाल लोगे सिरफ आपको छे स्लैयों ये रिपीट करते जाना है जैसे मैंने यहां से आपको बताई है रो नमबर वन से छे स्लैयों तक इसको रिपीट करते जाना है मैं एक और डाल लेती हूँ फिर इसकी फाइनल लुक के दिखेगी कैसे दिखता है ये ये मैं कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ हम ऐसा करते हैं राइड साइड है तो हम रो वन को रिपीट कर लेते हैं तो आपको पता भी चल जाएगा डिजाइन का रो वन जैसे हमने डाली थी सीधी बुनके कंप्लीट करेंगे आप ये दिखे थोड़ा समय आपको बता दूँगी आपको पता चल जाएगा रो वन को रिपीट कर रही हुआ जो हमने स्टार्टिंग से जैसे स्टार्ट किया था सीधी रो से ये दिखे ये coupledरते हुआ फिर मैं आपको दिखाते हैं देखे फ्रेंट्स मैंने रो ONE को इसमें रिपीट कर दीया है आप देख सकते हैं डिजाइन की लुक ये दिखिए अभी हमने ये एक ही ऐसे वली लाइन डाली है अब आप आ गया कि और इसमें ऐसे वली बनाओगे तो ये बहुत सुंदर लगेगा आप अपनी जैकेट पर डालिए कार्डिगन पर डालिए बहुत ही बढ़िया बनके आएगा और आपकी जो क बहुत सुंदर आ जाएगी ये दिखिए सिर्फ 6 लाइया इजी सी हैं इसमें आपको रिपीट करनी है ये दिखिए अब आप भी डालिए अपने किसी भी प्रजेक्ट पे इसको बहुत सुंदर बनके आएगा ये दिखिए बच्चों के स्वेटर पर डाल लीजिए कहीं भ बहुत ही बड़ी आप बने के आएगा और लुक बहुत सुंदर आएगी इसकी चाहे थोड़ी बार एक भूल भी हो थोड़ी मोटी हो तो और भी सुंदर बनके आएगा फ्रेंड्स तो आप भी इसको किसी भी प्रजेक्ट पे डालिए और प्लीज सब्सक्राइब लाइक कर दिदे, झालिए झालिए और लुक यू